नमस्कार आप देख रहे हैं खबर किड़की मैं हूँ रंजीत कौर और हर्याना पर्देश की मुखे खबरों पर डालेंगे नजर सबसे एहम खबर से शुरुआत करते हैं एनए के और से चार राजियों में रेड की गई है पंजाब हिमाचल हर्याना के लावा चंडीगड में भी ये रेड एनएयो को और से की गई है और इस मौके पर नशातस्करों पर लगाम कसने के मौटिप से ये रेड की गई थी और मोगा के निहाल सिंग वाला में भी नशा तसकरों से पूछ ताश की गई है अजमेर से पुरानी दिली तक चलने वाली वंदे मातरम ट्रेन जल्द संचालित की जाएगी चंडिगर से इसकी शुरुआत होगी इसको प्रदानमंतरी नेंदर मोधी हरी जंडी देंगे सुबह 6 बजे चल कर ये वंदे मातरम ट्रेन साड़े 11 के करीब दिल्ली पहुंचेगी जिसे आम लोगों को काफी ज़ादा राहत मिलेगी और वंदे मातरम ट्रेन से लोगों का सफर काफी ज़ादा असान होगा हर्याना में 10 लोकसबा सीटो पर बीजेपी ने चुनाव लड़ने का एलान किया था पर बरजेंदर सेंग की अपसी के बाद अब समीकरन बदले हुए नज़र आ रहे हैं बताया जा रहा है कि जेजेपी महेंदर गड़ के इलावा एक और जगह से चोन लड़ना चाहती है जिस पे विचारवी मर्श के बाद अगला फैसला लिया जाएगा रननीती तै की जाएगी पूर भाजपा सांसत बरजेंदर सिंग के कॉंग्रस में शामिल होने पर मनोलाल खटर ने बयान दिया है उन्होंने कहा कि कोई आता है तो चला भी जाता है कोई सो समझ कर आता है और फिर चला जाता है तो उस पे कोई भी अपत्ती नहीं है गैंग्स्टर काला जठेडी और लेडी गैंग्स्टर अनुरादा की शादी होनी वाली है इसको लेकर हर्याना पुलस पूरी तरह से चौकस है चपे चपे पर पुलस तैनाद कर दी गई है और बैंकर्ट हाल को पूरी तरह से तैयार कर दिया गया है इसके साथ ही ड्रोन के जरीर पूरी शादी पर नजर रखी जाएगी और पूरी दुनिया की नजर इसे शादी पर टिकी हुई है जितावनी गई तो वो इस अंदोलन को और तेज़ करेंगे और सरकार के खिलाफ अपना रोस व्यक्त करेंगे राज्यस तक्ता ब्योरो की ओर से एक अधिकारी को रिश्वत के 40,000 के साथ गिरफतार किया गया अंतर राज्य शादी के मामले में इस अधिकारी ने युवक से पैसे मांगे थे और बता दें के युवक ने अपनी फायल भी जमा करवा दी थी पर इसके बावजूद अधिका का वो घाटन कर रहे थे तो उन्होंने एक याद ताज़ा की कि उन्हें वो वक्त याद है जब वो और मुख्यमंतरी मनोलाल खटर बाइक पर गुमा करते थे उस वक्त रोड का बहुत बुरा खाल था करनाल में राजपूत समाज की ओर से एक मीटिंग की गई और अपनी मुझूदगी दर्ज करवाने के लिए सरकार से खास मान की गई इस मौके पर राजपूत समुदारिक लोगों का कहना था कि उनकी वोट उन्हीं के साथ है जो उन्हें टिकट का दावेदार बनाएगा लगातार कई समाज की ओर से इस तरह टिकट की दावेदारी पेश की जाती रही है और अब राजपूत समाज ने भी इसके लिए दाव हो गए और इसमें 12 लोग घायर होएं जिसमें महिलाएं भी शामिल है ये परिवार भात परने के लिए जा रहा था इसी दरम्यान कार की टकर एक ट्राले के साथ हो गई और इन सब को उपचार के लिए पहले सिवल हॉस्पितर में भरती करवाया गया था उसके बाद पी जी खबरों बस इतना ही नई और ताजा खबरों के लिए आप देखते रही है खबर खिटकी धन्यवाद